नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27, 28 और 29 अगस्त मकर राशि के महाराशि फल के बारे में।
दोस्तों, अब आपकी किस्मत घी में डुबकी लगाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगले तीन दिनों के अंदर आपके चार बड़े सपने सच होने वाले हैं। आपको बता दें कि मुसीबतों का समय बीत चुके हैं, अब आपका समय आ चुका है। आपने जितने भी जीवन काल में तकलीफें सही थी, जितने भी परेशानियों से लड़ रहे थे, उसे अब आपको भगवान माँ लक्ष्मी एक चमत्कार के रूप में समाप्त कर देंगे। अब आपका जीवन खुशियों का झूला झूलेंगे। जी हाँ दोस्तों, दरअसल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दोस्तों आपके रुके हुए जो भी कार्य हैं यह समय गति में आएंगे और यह पिछले समय से जो भी कार्य में आप मेहनत दिखाए थे, मेहनत किए थे, अब उसका परिणाम बहुत ही अच्छा मिलेगा, जिनसे आपका मन यह समय बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न रहेगा। आपको बता दें कि पिछले समय में उतना मेहनत का अच्छा परिणाम नहीं पाए थे और अब दोस्तों वह समय आप बहुत ही ज़्यादा निराश हो गए थे। दोस्तों वो कहते हैं ना कि मेहनत करो, फल की चिंता मत करो। जी हाँ दोस्तों, आपको माँ लक्ष्मी खुद ब खुद फल देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको पिछले समय की मेहनत का फल यह समय मिलकर ही रहेगा। अब आपको चारों तरफ से, चारों दिशाओं से एक के बाद एक खुशखबरियां आएंगे। आपके पड़ोसी भी यह कहेंगे कि नसीब हो तो ऐसी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि माँ लक्ष्मी की लीला अपरंपार है। माँ लक्ष्मी एक बार जिनके भी ऊपर, जिनके भी जीवन काल में कृपा बन जाए, उनका किस्मत स्वर्ग जैसा बन जाता है, उनका भाग्य ही बदल जाता है। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ ऐसे घटनाएं देखने को मिलेंगे जिससे दोस्तों माँ लक्ष्मी को चमत्कार ही होगा।
दोस्तों आप सभी को बता दें कि कल से आप सभी का जीवन काल में ग्रहों की बहुत ही बड़ी महत्वपूर्ण बदलाव होने वाले हैं, जिनके कारण दोस्तों आप सभी के जीवन काल में कुछ ऐसे अचानक से बड़ी चमत्कार होने वाले हैं, कुछ ऐसे महत्वपूर्ण बदलाव होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जो कि आपकी ग्रहों की स्थिति के लिए और आपके आने वाले भविष्य के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण और बहुत ही ज्यादा भाग्यशाली साबित होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए हमने आप सभी को कहा है कि किसी को भी कुछ नहीं कहना है, चाहे आपको कुछ भी कहे, आपको बस शांत रहना है और चुपचाप रहकर अपने किस्मत का खेल देखना है। जी हाँ दोस्तों, अब आपका वह किस्मत आ चुका है जो सभी की मुंह को बंद करने वाला समय साबित होगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि कहीं से भी आपके किस्मत में माँ लक्ष्मी की कृपा से ऐसे धन आएंगे जिससे कि दोस्तों आपके दुश्मन यह सुनकर पागल हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, और यह फल आपके अच्छे कर्मों का ही होगा जो यह तीन दिनों में आपको मिलने वाला है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि वर्षों सालों पहले आपके कुंडली में ऐसे ग्रहों का निर्माण हुआ था जब शुक्र और गुरु एक स्थिति में थे और शनि का प्रभाव शुभ था। जी हाँ दोस्तों, और यह समय भी आप सभी के जीवन काल में कुछ ऐसे ही परिवर्तन का निर्माण होने वाला है, जो कि दोस्तों एक प्रकार से कहें तो त्रिग्रही योग का भी निर्माण करेगा, जिनके कारण दोस्तों आप सभी के जीवन काल में धन लाभ की सारी समस्या दूर हो जाएंगे, जिनसे दोस्तों आप सभी को शत्रुओं से भी मुक्ति मिलने वाला है। और जो भी लोग आपके कार्यों में अड़चने डाल रहे थे दोस्तों, यह समय उन सभी का मुंह बंद होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, यह समय आप अपने सफलताओं का झंडा हर जगह गाड़ने वाले हैं। बरसते आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। जी हाँ दोस्तों, कुछ क्षेत्रों में आपको चुप रहना है। तो दोस्तों वह कौन सी क्षेत्र है और कौन सी बातों को लेकर आपको सावधान रहना है, आज की इस वीडियो में हम सभी बातें ग्रहों की गोचर पर निर्मित जो कि दोस्तों इस वीडियो में बताई हैं। तो दोस्तों आप सभी का बस इतना ही दायित्व और कर्तव्य होता है कि आज की इस वीडियो को आप भूल कर भी मिस न करें और शुरू से अंत तक ध्यान से देखिएगा। दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि अगर आप अपने जीवन काल के कुछ महत्वपूर्ण समय इस वीडियो को देंगे तो दोस्तों आने वाले समय भी आपको धनवान बना देगा। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि व्यक्ति के जीवन काल में ग्रहों की चाल कुछ ऐसे बड़े बदलाव करते हैं कि व्यक्ति चाहकर भी उन घटनाओं से बच नहीं पाता। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों इनका सीधा सीधा श्रेय आपकी कर्मों पर जाता है, क्योंकि दोस्तों जैसे अपने कर्म किए हैं वैसे ही आपको अब फल मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी की आसीम आशीर्वाद आप सभी के जीवन काल में है। तो दोस्तों इनका अर्थ यही है कि अब अपने पिछले समय में अपने जीवन काल को सुधारने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत की है। जी हाँ दोस्तों, और अब वक्त आ गया है जब माँ लक्ष्मी आपके जीवन काल में आपके कर्मों का फल देने वाला है और सारे दुश्मनों को बोलती बंद करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, उससे पहले दोस्तों जो भी व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी लिखेंगे, दोस्तों माँ लक्ष्मी जी की आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। दोस्तों आप सभी के जीवन काल में माँ लक्ष्मी की आसीम कृपा दृष्टि होगी। जीवन काल की कष्ट आप सभी के धीरे धीरे समाप्त हो जाएंगे, खुशियां आना प्रारंभ हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं आप सभी की एक महत्वपूर्ण ज्ञान से, जो कि दोस्तों आपको जानना बहुत ही आवश्यक होंगे। जी हाँ दोस्तों, आज की इस दौर में अगर आप इन ज्ञान को नहीं जान पाएंगे तो दोस्तों आपको बहुत ही ज्यादा मुश्किलों का भी सामना करना पड़ेगा। तो दोस्तों हम आप सभी के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण ज्ञान लेकर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, तो इन्हें दोस्तों ध्यान से सुनिएगा।
कि दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण भगवत गीता में लिखा है कि जीवन से जो भी मिले उसे पचाना सीखो, क्योंकि भोजन न पचने पर चर्बी बढ़ती है, पैसा न पचने पर दिखावा बढ़ता है, बात न पचने पर चुगली बढ़ती है और प्रशंसा न पचने पर घमंड बढ़ता, चुगली न पचने पर दुश्मनी बढ़ती है और राज न पचने पर खतरा बढ़ता है, दुख न पचने पर निराश बढ़ती है और सुख न पचने पर पाप बढ़ता है। तो हमेशा हर मनुष्य को अपने जीवन काल में जो भी चीज मिले उन्हें पचाना सीखना चाहिए, सहना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण का यह परम ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके दिल को छू गया हो, तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि यह तीन दिनों के समय अवधि में माँ लक्ष्मी आपके घर के माहौल में, परिवार जीवन में, स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में क्या-क्या खुशखबरी देने वाले हैं और क्या-क्या चमत्कार यह समय करने वाले हैं। बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों माँ लक्ष्मी जी की कृपा से पहले दिन की शुरुआत किसी खास शुभ समाचार से होगी। आर्थिक योजना भी सफल होगी। आपके दिमाग में नई नई योजनाएं उपजेगी जो घर तथा व्यवसाय दोनों के लिए उचित साबित होगी। अपने कार्य को व्यवस्थित रूप से पूरा करने का प्रयास करें, इससे आपको अपनी मेहनत के उचित परिणाम हासिल होंगे। व्यवहारिक नजरिया रखें, नजदीकी मित्रों का बेहतरीन योगदान मिलेगा। जो लोग आपके खिलाफ में थे वह आपके पक्ष में आएंगे। अनुभवी तथा प्रभावशाली लोगों का मार्गदर्शन मिलेगा। आप अपने कार्य को नया रूप देने के लिए ज्यादा रचनात्मक तरीके अपनाएंगे और सफलता भी मिलेगी। इनकम बढ़ने से आर्थिक व्यवस्था बेहतर रहेगी। दोस्तों कोई भी काम प्लानिंग से करना तथा सकारात्मक सोच रखना आपकी कार्य क्षमता को और अधिक बेहतर बनाएगा। दोपहर बाद गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल रहेगी तथा कार्यों में गति आएगी। किसी नजदीकी संबंधी के यहाँ जाने का भी निमंत्रण मिलेगा। इनके साथ साथ दोस्तों किसी भी कार्य को करने से पहले परिवारजनों से सलाह लेना आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होगा। अपनी जीवन शैली को नया रूप देने के लिए कुछ रचनात्मक गतिविधियों में समय व्यतीत होगा। विद्यार्थियों को अपने प्रयासों में आशातीत सफलता मिल सकती है। दोस्तों आपके अच्छे व्यक्तित्व और व्यवहार कुशलता की वजह से सामाजिक गतिविधियों में आपकी प्रतिभा लोगों के सामने आएगी। कुछ समय आत्ममनन और आत्मचिंतन में भी जरूर व्यतीत करें, इससे आपको अपनी उलझनों के समाधान मिलेगा। पारिवारिक और आर्थिक दोनों दृष्टि से शुभ फलदायक है। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। भावनाओं में बहकर किसी के साथ भी जल्दबाजी में कोई प्रोमिस ना करें, वरना लोग आपके इस स्वभाव का नाजायज फायदा उठा सकते हैं। बच्चों को उनके मन मुताबिक कार्यों में कुछ समय अवश्य व्यतीत करने दें, इससे उनका वैदिक विकास बेहतरीन तरीके से होगा। व्यावसायिक प्रतिष्ठान में कोई भी नया काम शुरू करने से पहले किसी अनुभवी की सलाह जरूर लें। ऑफिस में किसी संबंधी के साथ मनमुटाव की स्थिति बन सकती है।
बेहतर होगा कि अपने कार्य में ही मग्न रहें। कुछ समय अपने रुचिपूर्ण कार्य में भी जरूर व्यतीत करें, इससे मानसिक सुकून मिलेगा। बहुत अधिक मेहनत व थकान की वजह से कभी-कभी चिड़चिड़ापन हावी हो सकता है। लोगों पर अपनी मर्जी थोपने का प्रयास न करें। अपने गुस्से और आवेश पर काबू रखें। किसी नजदीकी संबंधी से कहा सुनी होने की वजह से चिंताजनक स्थिति बन सकती है। यह समय शांत बने रहना ही उचित है। किराएदारी संबंधी मामले सुलझाने में अभी समय लगेगा। दोस्तों, अनुकूल समय चल रहा है। करियर और कार्य क्षेत्र में बेहतरीन के लिए कोई कोशिश में सफलता मिलेगी। भविष्य संबंधी योजनाओं को मूर्त रूप देने की कोशिश काफी हद तक सफल रहेगी। व्यवसाय में आपका काम करने का जुनून आपको अपनी मेहनत के उचित परिणाम देगा तथा चल रही कुछ रुकावटें भी दूर होगी। साथ ही साथ दोस्तों, कारोबारी संबंधी सभी गतिविधियां अपनी निगरानी में ही करवाएं, क्योंकि कर्मचारियों की किसी लापरवाही का खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। और नौकरी पेशा लोग अपने काम को पूरी निष्ठा से करें, तरक्की के अवसर बन रहे हैं। वहीं दोस्तों, आपकी लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी आपसी संबंधों को बेहतर बनाने के लिए कुछ समय एक साथ जरूर व्यतीत करें। घर का वातावरण उचित और व्यवस्थित बना रहेगा। काम की अधिकता की वजह से घर पर अधिक समय नहीं दे पाएंगे, परंतु परिवारजनों का उचित सहयोग तथा स्नेह आप पर बना रहेगा। वहीं आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो बदलते मौसम की वजह से त्वचा संबंधी कोई एलर्जी परेशान कर सकती है। ज्यादा पोल्यूशन और भीड़ वाली जगह पर जाने से परहेज रखें। स्वास्थ्य ठीक रहेगा। आपकी व्यवस्थित दिनचर्या और खान-पान आपको स्वस्थ और सकारात्मक रखेंगे। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, यह जो उपाय आपको हम बताने वाले हैं, एक बार कर लेंगे तो दोस्तों आपके जीवन की सारी परेशानी जड़ से खत्म हो जाएंगे और माँ लक्ष्मी आपके घर में धन वर्षा करेंगे। दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी की प्रतिमा के सामने 11 दिनों तक अखंड ज्योत प्रज्वलित करें। ग्यारहवें दिन 11 कन्या को भोजन कराकर एक सिक्का व मेहंदी दें। शुक्रवार के दिन दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर भगवान विष्णु का अभिषेक करें। इस उपाय में माँ लक्ष्मी जल्द ही प्रसन्न हो जाती है और भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। वहीं दोस्तों, बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग क्रीम है और भाग्यशाली अंक 4 है। दोस्तों, भगवान माँ लक्ष्मी जी की आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।